साल 2014 में narendra modi ने हम सबको कुछ सपने दिखाए, कुछ सपने बेचे और वो सपने थे Ache din के। लेकिन जैसे ही narendra modi 2014 में इलेक्शन जीत कर आते हैं, वो Ache din के उस वादे को, Ache din के उस सपने को पूरी तरीके से भुला देते हैं और 2017 में उस Ache din के वादे को भुलाने के लिए एक नया सपना वो दिखाते हैं ताकि लोग Ache din के उस सपने को भूल जाए। और 2017 में narendra modi के द्वारा दिखाया गया वो नया सपना क्या था? वो नया सपना था New India इन 2022, 2022 में एक नया भारत। ठीक है, narendra modi ने 2014 से लेकर आज तक हम सभी को कई सपने दिखाए, कई सारे वादे किए, लेकिन उन वादों में से, उन सपनों में से कितने सपने पूरे करने में narendra modi और उनकी सरकार कामयाब हो पाई है, ये सवाल आज 2022 के अंत में पूछना जरूरी है। आज हम 2022 साल के अंत में खड़े हैं। 2022 साल अब बीतते चला है, बीतने चला है। ऐसे में narendra modi से ये सवाल पूछना जरूरी है कि उन्होंने 2014 से लेकर आज तक 2022 साल को लेकर जो वादे किए थे, जो सपने उन्होंने दिखाए थे, उसमें से कितने वादे वो पूरे कर पाए, उन्होंने उसमें से कितने सपनों को पूरा किया। आज The KD Show पर हम narendra modi को उनके द्वारा ही किए गए उन्हीं वादों को याद दिलाएंगे और ये सवाल पूछेंगे कि आपने 2014 से लेकर आज तक जो वादे किए, जो सपने हमें दिखाए, उनमें से कितने वादे आपने पूरे किए।
देखो, इतना ज़्यादा मत सोचो, सब्सक्राइब का बटन नीचे ही है, उसे दबा दो।
वैसे तो मोदी जी ने हम सबको कई वादे किए, कई सपने दिखाए, लेकिन उसमें से हमारे और आपके मतलब के, भारत की आम जनता के मतलब के प्रमुख वादे हैं, वो उनकी बात मैं यहाँ पर इस वीडियो में करने वाला हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं एक एक करके। narendra modi ने 2022 तक जिन वादों को पूरा करने का आ, सपना हमको दिखाया था, जिन चीज़ों को पूरा करने का सपना दिखाया था, उनमें से कितने वादे पूरे हो पाए, इसी के बारे में हम अभी चर्चा करते हैं। चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं वादा नंबर एक। वादा नंबर एक है, भारत में रहने वाले हर एक व्यक्ति के पास बैंक अकाउंट होगा। ठीक है, जन धन योजना के अंतर्गत कई सारे लोगों के बैंक अकाउंट खुले, जरूर खुले, लेकिन फिर भी अभी भी कई ऐसे लोग हैं जिनके पास उनके खुद के बैंक अकाउंट नहीं है। दूसरी बात, अब जिनके पास अकाउंट है उनके पास अकाउंट होकर भी क्या ऐसा, उनका कौन सा विकास हो गया। ठीक है, अकाउंट अगर आपके पास है, उस अकाउंट से मतलब नहीं है, मतलब इस चीज़ से है कि उस अकाउंट में उस आदमी के पास कितने पैसे हैं। ठीक है, तभी वो अपना विकास कर पाएगा, तभी वो अपनी ज़रूरतों को पूरा कर पाएगा। जब तक उस व्यक्ति के अकाउंट में पैसे नहीं होंगे तब तक वो व्यक्ति अपनी ज़रूरतों को पूरा नहीं कर पाएगा, अपना विकास वो नहीं कर पाएगा। तो ऐसे में ज़रूरी ये नहीं है कि हर एक व्यक्ति के पास खाता हो।
हर एक व्यक्ति के पास बैंक का अकाउंट हो। ज़रूरी ये है कि हर एक व्यक्ति के अकाउंट में पैसा भी हो। वादा नंबर दो, 2022 तक भारत में रहने वाले सभी किसानों की इनकम डबल करने का वादा narendra modi ने किया था। लेकिन अब सवाल यह है कि 2022 अभी जब गुजरने को हो गया है, ऐसे में कितने किसान ऐसे हैं जिनकी इनकम डबल हो गई है? अगर सच में किसानों की इनकम डबल होती, डबल ना होती, कम से कम अगर उनकी इनकम नॉर्मल इनकम से बढ़ भी जाती तो भारत के किसान उस कंडीशन में नहीं आते कि उन्हें किसान आंदोलन चलाना पड़ता एक साल से भी ज़्यादा लंबे समय के लिए। तो आप समझ सकते हैं कि narendra modi ने किसानों की इनकम बढ़ाने का, डबल करने का जो वादा किया था वो कहाँ तक पूरा हो पाया और भारत का किसान आज किस हाल में है, उससे आप ये इस चीज़ का अंदाज़ा लगा ही सकते हैं कि सच में 2022 जब ख़त्म होने को आ रहा है या ख़त्म हो गया है, ख़त्म हो चला है, ऐसे में भारत के किसानों की आय सचमुच डबल हुई है या नहीं। वादा नंबर तीन, भारत के हर घर में एलपीजी सिलेंडर होगा। जी हाँ, ये भी एक वादा था जो narendra modi ने किया था कि भारत के हर घर में एलपीजी सिलेंडर होगा। उज्ज्वला योजना के अंतर्गत कई सारे लोगों को गैस कनेक्शन दिया गया, एलपीजी सिलेंडर दिया गया, लेकिन आज के डेट में 2022 के डेट में गैस की सिलेंडर की जो कीमत है, जो 1100 से 1200 रुपये एक सिलेंडर खरीदने के लिए यहाँ के लोगों को गिनने पड़ रहे हैं, उस हालत में भले उनके पास सिलेंडर तो है, लेकिन उस सिलेंडर को खरीदने की ताकत यहाँ के आम आदमी में है कि नहीं, यह भी अपने आप में एक क्वेश्चन है। तो ऐसे में किसी योजना के तहत लोगों को सिलेंडर बांट देना, ये आपकी योजना की सफलता नहीं है। यहाँ पर आपका वादा पूरा नहीं होता है। आपकी योजना तब सफल होगी या आपका वादा तब पूरा होगा जब भारत का अंतिम आदमी भी एलपीजी सिलेंडर यूज़ करे, एलपीजी सिलेंडर खरीदने की ताकत रहे, उसको खरीदने के लिए उस व्यक्ति के पास उसके जेब में पैसा भी रहे। वादा नंबर चार, 2022 तक भारत के हर परिवार के पास अपना एक घर रहेगा। ठीक है, ये भी वादा narendra modi सरकार ने किया था कि 2022 तक सभी के पास एक घर रहेगा। रियलिटी आपको मालूम है, अगर भारत के हर एक व्यक्ति के पास, हर एक परिवार के पास अगर एक घर होता तो आज कई लोग बेघर ना होते, शहरों में झुग्गी झोपड़ियाँ बनाकर ना रह रहे होते जिनके सर पर आज भी छत नहीं है। कई लोग खुले आसमान के नीचे रात बिताने पर आज भी मजबूर हैं। कई ऐसे लोग हैं जिनके पास पक्के मकान नहीं हैं। ये रियलिटी है, ये वास्तविकता है कि narendra modi सरकार ने जो वादा किया था कि 2022 तक हर परिवार के पास अपना एक घर होगा, वो वादा भी पूरा करने में Modi सरकार फेल ही रही है। वादा नंबर पाँच, 2022 तक भारत के हर घर में एक टॉयलेट रहेगा।
आज अगर आप भारत के किसी गांव में, ग्रामीण इलाके में जाकर देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि असलियत क्या है इस योजना को लेकर और हर घर में एक टॉयलेट को लेकर। सरकार ने एक योजना के तहत ग्रामीण इलाकों में जो टॉयलेट्स बनवाए, वो टॉयलेट आज वर्किंग है कि नहीं, उस टॉयलेट का सीट काम कर रहा है या नहीं, उस टॉयलेट के ऊपर सीट है या नहीं, उस टॉयलेट को दरवाज़ा है या नहीं, ये सोचना भी अपने आप में एक सवाल है। और यही इसकी वास्तविकता है कि ग्रामीण क्षेत्र के कई इलाकों में टॉयलेट तो ज़रूर बनवाए गए सरकार द्वारा, लेकिन वो टॉयलेट आज यूज़ में नहीं आ रहे हैं, वो यूज़ में आने लायक भी स्थिति में नहीं है। वादा नंबर छः, 2022 तक 24 घंटे बिजली, 24 घंटे इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन प्रोवाइड करने का वादा भी narendra modi गवर्नमेंट ने किया था, लेकिन ये आज की स्थिति में है। रियलिटी आज क्या है? रियलिटी ये है कि भारत के ऐसे कई इलाके हैं, ऐसे कई एरियाज़ हैं, कई ग्रामीण एरियाज़ ऐसे हैं जहाँ पे आज भी लोगों को पावर कट का सामना करना पड़ रहा है। जंगली इलाके के कई, अ, ऐसे हिस्से हैं जहाँ पे आज भी रोशनी नहीं पहुँच पाई है, वहाँ आज भी लोग सोलर लाइट का इस्तेमाल करते हैं शाम को। किसी भी तरह के डिजिटल डिवाइसेस वहाँ के लोग चला नहीं पाते, वहाँ आज भी रोशनी नहीं पहुँची है। ऐसे में narendra modi द्वारा किया गया जो वादा था कि 2022 तक 24 घंटे बिजली हम, अ, प्रोवाइड करेंगे सभी क्षेत्र में, भारत के सभी क्षेत्र में, उसका क्या हुआ? उसकी सच्चाई कुछ अलग ही है। वादा नंबर सात, 2022 तक भारत कुपोषण मुक्त होगा, भारत कुपोषण को हरा देगा, ये वादा सरकार ने किया था। ये वादा भी पूरा करने में सरकार फेल रही। आज कई बच्चे, भारत के कई बच्चे कुपोषण का शिकार हैं और कुपोषण का ये जो राक्षस है, कुपोषण का ये जो भस्मासुर है, उसकी चपेट में आज भी भारत के खास तौर पे ग्रामीण इलाके के कई बच्चे आ रहे हैं। उनको प्रॉपर पोषण नहीं मिल पा रहा है और जिसके कारण वो कुपोषण की चपेट में आज आ रहे हैं। तो यहाँ पर narendra modi सरकार ने जो वादा किया था 2022 तक भारत कुपोषण मुक्त होगा, भारत कुपोषण को हरा देगा, वो वादा पूरा करने में भी narendra modi गवर्नमेंट फेल ही रही है। तो इस तरह 2014 से, यानी जब से narendra modi सत्ता में आए हैं, पावर में आए हैं, तब से उन्होंने जो इम्पोर्टेंट वादे किए, जो हमारे और आपके मतलब के वादे हैं, उन वादों को पूरा करने में narendra modi सरकार फेल रही है। और जो सपने उन्होंने 2022 को लेकर दिखाए थे, खासतौर पर 2022 को सेंटर में रख के उन्होंने जो वादे किए थे, उन वादों के मुताबिक तो आज 2022 में विकास की गंगा बह रही होनी चाहिए थी भारत में, लेकिन सच्चाई कुछ और ही है और उस सच्चाई से आप सभी अच्छी तरह से वाकिफ़ हैं। narendra modi द्वारा किए गए वादों की एक छोटी सी लिस्ट मैंने आपके सामने पेश की। इसके अलावा भी अगर आपको लगता है कि हमारे और आपके मतलब के कुछ वादे जो narendra modi सरकार पूरे नहीं कर पाई, वो आप कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो ज़रूर इस वीडियो को लाइक करें। वीडियो आप अभी तक देख रहे हैं और अभी तक आपने अगर इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। ऐसा ही कंटेंट आपको लगातार आगे मिलते रहेगा। ये वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।